फलोदी से हमारे संवाददाता की खास रिपोर्ट। सरपंच पद का दुरुपयोग करते हुए ग्राम पंचायत माया कोरिया के सरपंच खुदा बख्श द्वारा अपने निजी आवास के पास पानी की टंकी निर्मित कर कापड़ीसर ग्रामीणों के साथ छलावा करने का कार्य किए जाने को लेकर कापड़ीसर ग्रामीणों ने प्रदेश मुख्यमंत्री के नाम जिला कलेक्टर फलोदी को ज्ञापन सौंपा है। ग्रामीणों ने बताया कि ग्राम पंचायत मियाकोरिया मुख्यालय पर पानी की टंकी का एसएलआर का निर्माण जलदाय विभाग द्वारा करवाया जाना है, लेकिन इस टंकी का निर्माण वर्तमान सरपंच एवं उसके पिता कांग्रेस के ब्लॉक अध्यक्ष द्वारा अपने पद का दुरुपयोग करते हुए एवं राजनीतिक दबाव बनाकर टंकी का निर्माण अपने आवास और कृषि भूमि खसरा नंबर एक सौ सत्तावन बटा तिरपन से सटे खसरा नंबर एक सौ उनतीस बटा तिरपन की सरकारी भूमि जिस पर उसने अतिक्रमण कर तारबंदी कर गेट लगा रखा है, वहां पर करवाने पर आमादा है। इस भूमि के पास कोई कटान मार्ग नहीं है। इसके अलावा वर्तमान सरपंच द्वारा सरकारी योजना से बनने वाले भवनों का, जिसमें उप स्वास्थ्य केंद्र, पशु चिकित्सालय, डंपिंग स्टेशन, खाद्य सुरक्षा भवन एवं अन्य तरह के भवनों का निर्माण कार्य भी अपनी राजनीतिक पहुंच से खसरा नंबर तिरपन में ही स्वीकृत करवाया जा रहा है। इसके अलावा ये खसरा पंचायत मुख्यालय से करीबन चार किलोमीटर दूरी पर स्थिति है, जबकि खसरा नंबर छियासी में पेयजल व्यवस्था सुलभ करवाने को लेकर टंकी निर्माण करवाया जाए। इस तरह सरपंच अपने पद का दुरुपयोग कर सभी निर्माण कार्यों पर अपना कब्जा करना चाहता है, जिससे आम ग्रामीण वहां पर उसकी मर्जी से ही प्रवेश कर सके। ग्रामीणों द्वारा विरोध करने के बावजूद वहां पर निर्माण करवाने पर आमादा है, जिससे ग्रामीणों में रोष व्याप्त है।
मैं इस्लाम खान, ग्राम पंचायत मियाकोरिया निवासी। मेरे जो जी की जो बड़ी टंकी है, जो उनतीस बट्टा तिरपन में सरपंच बनाना चाह रहा है, क्योंकि उनका घर वहीं पे, उनका खेत वहीं पे है, उनके बाड़े वहीं पे हैं, और जो उप स्वास्थ्य केंद्र है, पशु हॉस्पिटल है, खाद्य सुरक्षा भवन है, सारे के सारे वहाँ भी बनाना चाहता है और उसकी चारों पाए पट्टियाँ करके जाली करी हुई है। उसका कारण ये है कि आने वाले समय में गांव के लोगों को भारी नुकसान उठाना पड़ेगा। तो मेरा निवेदन यही है कि यहाँ कृपया करें, मैंने ज्ञापन दे रखा कलेक्टर साहब को कि इसको यहाँ नहीं बनना चाहिए। राज्य सर, राज्य सरकार से निवेदन है कि यहाँ पर ना बनाए। इस टंकी है जो ये खेती करेगा, ये टंकी उनतीस बट्टा तिरपन में नहीं बननी चाहिए। इस गांव का भारी आक्रोश है। ये टंकी खसरा नंबर छियासी के अंदर शिफ्ट कर जाओ, मेरा यही कहना।